नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रयागराज gic प्रवक्ता इतिहास प्रैक्टिस सेट थ्री में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इससे पिछला प्रैक्टिस सेट दो तक देखना चाहते हैं इसका वीडियो, तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है UP PGT इतिहास, और उस प्लेलिस्ट का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। इसके अलावा एक और आवश्यक सूचना, अभी तक आप लोगों ने मेरा संपूर्ण इतिहास का मास्टर वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। यानी कि संपूर्ण इतिहास का जो मास्टर वीडियो है वो साढ़े चार घंटे का है, पाँच सौ क्वेश्चन उसमें है और यह जो है सुमेलित करने वाले प्रश्न हैं। खास बात यह है कि उसका पीडीएफ भी अवेलेबल है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। तो ये GIC प्रवक्ता इतिहास का एग्ज़ाम, जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि उन्नीस सितंबर को इसका डेट रखा गया है। और इसके अलावा हमारे चैनल पर जो है यूजीसी नेट का भी इतिहास के लिए वीडियो अपलोड होगा बहुत जल्द ही। हायर एजुकेशन से संबंधित भी वीडियो बीच-बीच में अपलोड होते रहेंगे। तो अभी थोड़ा स्वास्थ्य सही नहीं है, इसलिए अभी केवल एक ही वीडियो अपलोड हो पा रहा है GIC प्रवक्ता का। तो आने वाले समय में यूजीसी नेट और हायर एजुकेशन के इतिहास संबंधित क्वेश्चन भी अपलोड किए जाएंगे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए, इसमें पहला क्वेश्चन है, मणि मेखलाई और शिल्पाधिकारम क्या है? दिया है संगम साहित्य की पुस्तकें हैं, या कलिंग के व्यापारिक नगर हैं, या बौद्ध धर्म के स्रोत पुस्तकें हैं, या कर्नाटक में हिंदू मंदिर है। तो मणि मेखलाई और शिल्पाधिकारम क्या है? तो ये जो है इसका आंसर होगा ए, संगम साहित्य की पुस्तकें हैं। मणि मेखले ये जो है पुस्तक का नाम है संगम साहित्य में, और इस पुस्तक का अगर लेखक का नाम देखा जाए इसमें मणि मेखले के, तो इसके लेखक का नाम था शीतले सतनार। और शिल्पाधिकारम का अगर लेखक का नाम देखा जाए तो इसके लेखक का नाम था इंग्लो आडिगल। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, आजीवक किसके पंथ थे? बौद्ध धर्म, जैन धर्म, हिंदू धर्म या जोरोस्टर धर्म के? तो आजीवक जो है किसके पंथ थे? इसमें आंसर हो जाएगा बी, जैन धर्म के। तो छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जो है मखली गोसाल ने आजीवक संप्रदाय की स्थापना की थी।
मखली गोसाल आजीवक संप्रदाय की स्थापना की थी और यह एक जो है भाग्यवादी जैन पंथ भी है, इसीलिए इसे जैन धर्म से रिलेटेड माना जाता है इसको। क्वेश्चन नंबर तीन है, भद्र बाहु कौन थे? बौद्ध भिक्षु, शैव मुनि, तांत्रिक पुरोहित या जैन साधु? तो भद्रबाहु जो है एक जैन साधु थे। डी आंसर होगा इसमें, जैन साधु। यानी मगध में जब अकाल पड़ा था तो उस समय जैन संत थे जिसका नाम था भद्रबाहु। अपने कुछ अनुयायियों को लेकर ये दक्षिण भारत चले गए थे और बाद में यही लोग जो है दिगंबर कहलाए। और जो मौर्य सम्राट थे चंद्रगुप्त मौर्य, अंतिम समय में भद्रबाहु के साथ ही श्रवणबेलगोला चले गए थे। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, रुमनदेही स्तंभ किसके शासनकाल का है? अशोक, कनिष्क, समुद्रगुप्त या मिनांडर? इसमें आंसर हो जाएगा ए, अशोक। रुमनदेही अथवा जो है प्राचीन लुम्बिनी जो नेपाल की तराई में स्थित है, तो यहाँ पर अशोक ने जो है एक स्तंभ उत्कीर्ण कराया था अपने शासन के अठारहवें वर्ष में। ये भी कभी कभी पूछता है चौथे वर्ष शासन के अठारहवें वर्ष में, और यहाँ की यात्रा की थी और वहाँ की जो कर की दर थी एक बटा आठ कर दिया था। क्वेश्चन नंबर छः देखिए, नैनार कौन थे? नैनार कौन थे? शैव, शाक्त, वैष्णव या सुरोपासक? इसमें आंसर हो जाएगा ए, शैव धर्मावलंबी। नैनार कौन थे? शैव धर्मावलंबी थे। तो नैनार जो है शैव मत को मानने वाले दक्षिण भारतीय संतों का एक समूह था, दक्षिण भारत में थे नैनार। इसी तरह एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कभी कि अलवार कौन थे? तो अलवार जो है वैष्णव धर्म से संबंधित थे। तो ये नैनार है तो शैव धर्म। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य एवं खारवेल दोनों ही ने क्या किया था इसमें? कलिंग पर शासन किया था या जैन धर्म अपनाया था या ग्रीकों से युद्ध किया था या हिंदू मंदिर बनवाया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य और खारवेल दोनों ने ही जो है जैन धर्म अपनाया था। इसमें आंसर बी होगा, जैन धर्म अपनाया था। खारवेल से भी पता चलता है जो है खारवेल हाथी गुम्फा अभिलेख से पता चलता है कि जैन धर्म के समर्थक होने का संकेत भी मिला है खारवेल का। और चंद्रगुप्त मौर्य भी जैन का समर्थक था या अंतिम समय में जैन धर्म अपना लिया था। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, महाभाष्य किसने लिखा? तो महाभाष्य किसने लिखा? इसमें आंसर हो जाएगा डी, पतंजलि ने। यानी कि महाभाष्य के लेखक कौन थे? पतंजलि। और यह जो है पुष्यमित्र शुंग के समकालीन थे।
क्वेश्चन नंबर नौ है, जैन एवं बौद्ध धर्म के बारे में एक गलत कथन पहचानिए। इसमें कौन सा कथन गलत है ये पूछ रहा है इसमें। देखिए दिया है, दोनों कर्म विश्वास करते थे, दोनों का ही विदेशों में प्रचार हुआ, दोनों में ही विभाजन था, दोनों ही एक ही हिंदू धर्म के साथ समानताएं हैं। इसमें आंसर हो जाएगा बी, दोनों का ही विदेशी, दोनों का ही विदेशों में प्रसार हुआ। ये गलत कथन है, दोनों का विदेशों में प्रसार नहीं हुआ। देखिए बौद्ध धर्म का तो विदेश में हुआ था, लेकिन जैन धर्म का कहीं भी सुनने को नहीं मिलेगा कि इसका भी विदेशों में कहीं प्रचार प्रसार हुआ है। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, कालीबंगा किसके अवशेष मिले हैं? कालीबंगा में किसके अवशेष मिले हैं? इसका आंसर हो जाएगा डी, सिंधु घाटी की सभ्यता, इसके अवशेष मिले हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, अनुलोम एवं प्रतिलोम किससे संबंधित है? तो अनुलोम और प्रतिलोम विवाह से संबंधित है, किससे है? विवाह से। अनुलोम विवाह वह, वह होता था जिसमें पुरुष जो है उच्च वर्ग का और स्त्री निम्न वर्ग का हो, तो वो अनुलोम है। अब प्रतिलोम वह विवाह था जिसमें स्त्री उच्च वर्ग के पुरुष निम्न वर्ग का था। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, वैदिक भारत में, वैदिक भारत में क्या था? राजाओं में बहुविवाह प्रचलित था वैदिक भारत में, ये इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, धौली में क्या है? धौली में क्या है? शिलालेख है, स्तंभ लेख है, चैत्य है या बिहार है? तो धौली में क्या है? शिलालेख है। इसका आंसर ये होगा शिलालेख, यानी अशोक के अभिलेखों में अंकित तोसली को उड़ीसा के पुरी जिले में स्थित है, धौली के रूप में पहचाना गया है। पुरी जिला में है धौली, तो ये अशोक का स्तंभ है। क्वेश्चन नंबर देखिए चौदह, कनिष्क ने, कनिष्क ने क्या किया ये पूछ रहा है इसमें। कलिंग पर विजय प्राप्त की, अनेक हिंदू मंदिर बनाए, विक्रम संवत प्रारंभ किया, अंतिम बौद्ध सम्मेलन बुलाया। इसमें आंसर हो जाएगा आपका डी, अंतिम बौद्ध सम्मेलन बुलाया। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, मौर्य प्रशासन में संवादवाहक को क्या कहा जाता था? प्रतिवेदक, राजुक, युक्त या निकाय। तो संवाद वाहक को क्या कहा जाता था? इसका आंसर होगा ए, प्रतिवेदक कहा जाता था, प्रतिवेदक। तो प्रतिवेदक सम्राट के जो है विश्वास पात्र गुप्तचर एक प्रकार के होते थे, जो साम्राज्य की विभिन्न घटनाओं से राजा को अवगत कराते थे।
क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, प्लिनी ने किसका वर्णन किया है? कनिष्क का, चंद्रगुप्त मौर्य का, हर्ष का या इनमें से किसी का नहीं। तो प्लिनी ने जो है चंद्रगुप्त मौर्य का वर्णन किया है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, अग्रोमाई अग्रोनोमाई किस विभाग का अधिकारी था? ये पूछ रहा है किस विभाग का अधिकारी था? सेना, उद्योग, भूमि राजस्व विभाग, वाणिज्य। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सी, भूमि राजस्व विभाग। विविध कार्य थे अग्नोमोई के, लेकिन उसके विविध कार्यों में भूमि राजस्व भी एक था इसमें। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, विक्रमशिला किसके साथ तुलनीय है? राजगिरी, नालंदा, बोधगया या कांची? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, नालंदा। यानी इसकी तुलना किससे की गई है? नालंदा से। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, चैत्य गुफाएं कहाँ हैं? महाबलीपुरम, नागार्जुनकोंडा, कार्ले या कांची में? इसका आंसर होगा सी, कार्ले। काले नहीं, ये कार्ले है। क्वेश्चन नंबर बीस देखिए, द्वितीय पुलकेशियन किसका समकालीन था? फाह्यान, प्लिनी, अल्बरूनी, ह्वेनसांग। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका डी, ह्वेनसांग के समय। जौहर प्रथा किसमें प्रचलित थी? राजपूतों में, मराठों में, सिखों में या पठानों में? इसका आंसर हो जाएगा ए, राजपूतों में। क्वेश्चन नंबर बाईस देखिए, मामल्लपुरम के रथ किसके प्रतीक हैं? चोल शैली, चालुक्य, सातवाहन या पल्लव? तो मामल्लपुरम के जो रथ हैं ये प्रतीक किसके हैं? पल्लव शैली के। तो मामल्लपुरम के जो स्थापना की गई थी पल्लव शासक थे जिसका नाम था नरसिंह वर्मन ने की थी। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, हर्ष ने क्या किया? इसमें दिया हर्ष ने चीन के साथ राजदूतों का विनिमय किया, हर्ष ने एक बौद्ध संगीति बुलाई, हर्ष ने कलिंग पर विजय प्राप्त की या मौखरी वंशज था। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट नंबर ए वाला जो सही होगा, हर्ष ने चीन के साथ राजदूतों का विनिमय किया। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिए, नृग्रंथ निग्रंथ कौन थे? इसका आंसर होगा सी, जैन थे। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, संधि विग्रह किससे संबंधित है? संधि विग्रह किससे संबंधित है?
तो संधि विग्रह किससे संबंधित है? व्यापार एवं वाणिज्य से, मुद्रा एवं टंकण से, कृषि एवं भूराजस्व से या युद्ध एवं शांति से। इसमें आंसर आपका हो जाएगा डी, युद्ध एवं शांति से। यानी पूर्व मध्यकाल में अगर देखा जाए तो संधि विग्रह राज्य का महत्वपूर्ण पद होता था और उसका कार्य होता था शांति व युद्ध से संबंधित कार्य होता था इसका। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, भक्ति, भक्ति नहीं यहाँ पर भुक्ति, इसको पढ़िएगा। भुक्ति क्या था? एक प्रशासनिक विभाग या नापने का एक साधन या एक प्रकार का कर या सेना का एक भाग। तो भुक्ति जो है एक प्रकार का प्रशासनिक विभाग होता था। आप देखिए गुप्त या गुप्तोत्तर काल की में अगर बात करें तो भुक्ति जो है प्रांत को कहा जाता था, जिसे विषय या जिला में बांटा गया था। तो भुक्ति का मुख्य अधिकारी जो होता था उपरिक कहलाता था, उपरिक। तो एक प्रशासनिक विभाग है भुक्ति। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखिए, अश्वघोष ने क्या लिखा? कथा सरित सागर, बुद्ध चरित्र, दस कुमार चरित्र या हरिवंश। इसमें आंसर हो जाएगा आपका बी, बुद्ध चरित्र। यानी कनिष्क के दरबारी साहित्यकार, चौथी बौद्ध संगीति के अध्यक्ष थे ये अश्वघोष। उन्होंने जो है बुद्ध चरित्र की रचना की थी। बुद्ध चरित्र के अलावा उन्होंने जो है सौदरानंद सारिपुत्र प्रकरण की भी रचना की थी। क्वेश्चन नंबर उनतीस है और अंतिम क्वेश्चन है, सिंगेरी, द्वारिका, पुरी, परी नहीं है पुरी है, पुरी तथा बद्रीनाथ में क्या है? दिया है यहाँ पर ऑप्शन, शंकराचार्य के द्वारा प्रतिष्ठित मठ या सातवाहनों के द्वारा बनाए गए मंदिर या बुद्ध को समर्पित चैत्य या जैनों द्वारा बनाई गई गुफाएँ। तो क्या है यहाँ पर ये पूछ रहा है इसमें, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए, शंकराचार्य द्वारा प्रतिष्ठित मठ है सिंगेरी, द्वारका, पुरी तथा बद्रीनाथ में। तो सिंगेरी आपका दक्षिण में पड़ेगा मैसूर में, द्वारका पश्चिम में शारदा पीठ, पुरी पूर्व में जो है गोवर्धन पीठ, बद्रीनाथ उत्तर में जिसको ज्योतिष पीठ भी कहा जाता है। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।